बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone. Hope you all are super fine and doing well. So last lecture में हमने Adiantum का life cycle डिस्कस किया था, जहाँ पे हमने स्पोर की फॉर्मेशन तक जो है वो देखा था कि किस तरह से स्पोर्स बन रहे हैं। डिप्लॉयड स्पोर हमारे पास थे, मदर सेल्स थे, उनमें मियोसिस हुई, रिडक्शन डिवीजन हुई और उसके बाद हमारे पास क्या बन गए थे, हैप्लॉयड स्पोर्स बन गए थे। अब वो स्पोर्स जो बने हैं उन्होंने डिस्पर्स किस तरह से होना है, ठीक है, उन्होंने क्या होना है, डिस्पर्स होना है। तो हमारे पास डिस्पर्सल किस तरह से होगा कि जो एन्यूलस है, ठीक है, ये जैसे मैंने बताया ये एन्यूलस है और ये क्या है हमारे पास आगे स्टोमियम है। तो एन्यूलस और स्टोमियम हैं दो हमारे पास पार्ट्स। तो डिस्पर्सल कैसे होगा कि जो एन्यूलस है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है, ये एन्यूलस हमारे पास क्या करता है, इधर से सेल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और जो थिन वाल्ड आगे उसके being thin walled ruptured stomial cells, अब आगे ये जो यहाँ से कॉन्ट्रैक्ट होंगे तो उनके ऊपर स्टोमियम सेल्स जो हैं उनके ऊपर प्रेशर आएगा, ठीक है। जब प्रेशर आएगा उनके ऊपर तो क्या होगा, इनके ऊपर प्रेशर आएगा तो ये क्या हो जाएंगे, रप्चर हो जाएंगे, ठीक है। किसके ऊपर प्रेशर आएगा, एन्यूलस कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, एन्यूलस के सेल्स जो कि थिक वाल्ड हैं वो कॉन्ट्रैक्ट होंगे और ये जो बारीक किस्म के सेल्स हैं हमारे पास जो कि किसके हैं, स्टोमियल सेल्स हैं, ये बर्स्ट कर जाएंगे, ये रप्चर कर जाएंगे और क्या होगा, डिस्पर्सल हो जाएगा, स्पोर्स वहाँ से बाहर आ जाएंगे और बाहर आके स्पोर्स डिस्पर्स बाय विंड और विंड के ज़रिए क्या हो जाएंगे, डिस्पर्स हो जाएंगे। अब डिस्पर्सल हो चुका है तो उनकी जर्मिनेशन स्पोर्स की किस तरह से होगी, यहाँ पे जर्मिनेशन है, spores fall on moist soil, ठीक है, मोइस्ट सॉइल के ऊपर जाके गिरते हैं and germinate at suitable place. तो जो उनकी सूटेबल प्लेस है वहाँ पे जाके वो क्या करने लग जाते हैं, जर्मिनेट कर करने लग जाते हैं और क्या बना देते हैं, गैमीटोफाइट बना देते हैं, ठीक है। क्या होता है कि एन्यूलस कॉन्ट्रैक्ट होती है और स्टोमियम सेल्स जो होते हैं, ये एन्यूलस के सेल्स हैं, ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और किस पे प्रेशर डालते हैं, स्टोमियम सेल्स के ऊपर, और ये फट जाते हैं और यहाँ से स्पोर्स क्या होते हैं, बाहर आ जाते हैं और जब बाहर आते हैं तो वो विंड के ज़रिए डिस्पर्स होते हैं और मॉइस्ट प्लेस पे जाके गिरते हैं और सूटेबल प्लेस पे वहाँ पे जर्मिनेशन स्टार्ट करते हैं और उसके नतीजे में हमारे पास क्या बन जाती है, गैमीटोफाइट बन जाती है। गैमीटोफाइट क्या होती है, पहले भी बताया, ऑटोट्रॉफिक है यानी इंडिपेंडेंट है, अपनी खुराक खुद तैयार कर सकती है, स्मॉल होती है, फ्लैट होती है यानी ज़मीन पर के ऊपर बिछी हुई होती है, यानी ज़मीन पर जैसे लेटी हुई होती है गैमीटोफाइट, और हार्ट शेप्ड होती है। गैमीटोफाइट की शेप किस तरह की होती है, हार्ट शेप हार्ट शेप वैसे तो नहीं, लेकिन जैसे हम ड्रॉ करते हैं हार्ट इस तरह से, उस तरह की शेप होगी हार्ट शेप गैमीटोफाइट, ठीक है, हार्ट शेप होगी। और डायमीटर इसका जो है वो थ्री मिलीमीटर होगा। और राइजॉइड्स की बात करें, राइजॉइड्स क्या होते हैं, रूट्स का फंक्शन परफॉर्म करते हैं, थिन वाल्ड सेल्स इसमें होते हैं राइजॉइड्स में, और मिनरल्स वगैरह को एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या था, गैमीटोफाइट है, और गैमीटोफाइट के अंदर एंथ्रीडियम और आर्चिगोनियम लगते हैं, और फिर उनकी फर्टिलाइजेशन होती है। फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट बनता है और वो फिर जो है वो एम्ब्रियो में कन्वर्ट होता है। इस तरह से जर्मिनेशन होकर दोबारा क्या बन जाती है, स्पोरोफाइट बन जाती है, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या था, स्पोर के बनने के बाद उसका डिस्पर्सल था, और डिस्पर्सल से किस तरह से स्पोर्स जो है वो सूटेबल प्लेस के ऊपर जाके दोबारा से जर्मिनेट होते हैं और किस में चेंज हो जाते हैं, गैमीटोफाइट में चेंज हो जाते हैं। और फिर गैमीटोफाइट का स्ट्रक्चर आगे है कि वो हार्ट शेप्ड होते हैं और इनमें राइजॉइड्स वगैरह पाए जाते हैं जो कि मिनरल मिनरल्स को और न्यूट्रिएंट्स वगैरह को एब्जॉर्ब करते हैं, और इसमें एंथ्रीडियम और आर्चिगोनियम भी पाए जाते हैं, ठीक है। अब हम इसका life cycle देखते हैं। Life cycle की बात करें तो यहाँ से life cycle स्टार्ट हो रहा है। ये हमारे पास क्या है, सारा एन्यूलस का पोर्शन है, ठीक है। और ये वाले सेल्स क्या हैं, स्टोमियम के सेल्स हैं, ठीक है। ये स्टोमियम के सेल्स हैं। ये यहाँ पे क्या मौजूद है, अंदर की तरफ स्पोर मदर सेल्स जो कि क्या हैं, डिप्लॉयड हैं, यहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है। और ये जो है वो हमारे पास स्ट्रक्चर है पूरा। और इसमें क्या होगा, अब यहाँ पे एन्यूलस क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ठीक है। और ये वाले जो सेल्स हैं इनके ऊपर प्रेशर आएगा स्टोमियम के सेल्स के ऊपर, और ये इस तरह से ब्रस्ट हो जाएंगे, रप्चर हो जाएंगे, और यहाँ से क्या करेंगे, ये वाले स्पोर्स बाहर आ जाएंगे, ठीक है। जब स्पोर्स बाहर आ जाएंगे, ये स्पोर मदर सेल्स हैं, ये डिप्लॉयड हैं, टू एन हैं, ठीक है। इनमें क्या होगी, मियोसिस होगी। मियोसिस के बाद ये क्या बन जाएंगे, हैप्लॉइड सेल्स बन जाएंगे, स्पोर्स बन जाएंगे हैप्लॉइड, और वो क्या होंगे, वन एन होंगे, यानी हैप्लॉइड होंगे। फिर ये क्या करेंगे, फॉल करेंगे किसी भी सूटेबल प्लेस के ऊपर, ठीक है। सूटेबल प्लेस के ऊपर फॉल करेंगे और वहाँ पे क्या बन जाएगी, गैमीटोफाइट। गैमीटोफाइट का मैंने बताया जैसे कि हार्ट शेप्ड होती है, तो इस तरह से हार्ट शेप की गैमीटोफाइट बनेगी, ठीक है। और ये इसके क्या है, ग्रोइंग पॉइंट्स हैं। गैमीटोफाइट को हम क्या बोलते हैं, प्रोथैलस भी कहते हैं Adiantum के अंदर। और ये दरमियान में नोच मौजूद है। ये हमारे पास जो स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर हैं ये क्या है, राइजॉइड्स हैं जो मिनरल्स और न्यूट्रिएंट्स वगैरह को एब्जॉर्ब करते हैं। और ये हमारे पास क्या मौजूद है, यहाँ पे आर्चिगोनियम और एंथ्रीडियम मौजूद है। यहाँ पे जो सेंटर में हमारे पास कुछ ज़्यादा किस्म के छोटे सेल्स पाए जाते हैं, ठीक है, यहाँ पे सेंटर में, तो उसको हम क्या कहते हैं, ये क्या है, कुशन लाइक है। इसी कुशन लाइक।
जो यहाँ पे जगह बनी हुई है उसी के अंदर हमें जो है वो आर्चिगोनियम और एंथ्रीडियम नज़र आएंगे, ठीक है। उसी में क्या नज़र आएंगे, छोटे सेल्स की बनी हुई एक लेयर है, ठीक है। और यहाँ पे छोटे छोटे सेल्स जो कुशन लाइक होते हैं और इन्हीं में हमारे पास क्या है, आर्चिगोनियम है और एंथ्रीडियम, यानी मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल ऑर्गन्स पाए जाते हैं। मेल जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होगा उसमें क्या बनेंगे हमारे पास, एंथीरोजॉइड्स जो कि हैप्लॉइड होंगे, और जो फीमेल रिप्रोडक्टिव होगा उसमें क्या बनेंगे, एग बनेगा, ठीक है। हमारे पास क्या बनेगा, एग बनेगा, और एग भी क्या होगा हमारे पास वन एन होगा, ठीक है। और ये हमारे पास क्या है, दोनों एंथ्रीडिया और आर्चिगोनिया, मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, ठीक है। ये इसकी बात करें तो ये हमारे पास एग है और ये वाला हिस्सा क्या कहलाता है, नेक है, और जिसमें एग मौजूद है उसे वेंटर कहते हैं, ठीक है। और ये क्या है, नेक है। तो हमारे पास जो एंथीरोजॉइड्स बने हैं और एग बना है वो उनकी जो है वो फर्टिलाइजेशन हो जाएगी और यहाँ पे क्या बन जाएगा, जाइगोट बन जाएगा, जो कि क्या होता है, डिप्लॉयड होता है, ठीक है। जाइगोट बन जाएगा। जाइगोट अब क्या करेगा, जो है वो चेंज हो जाएगा एम्ब्रियो में, एम्ब्रियो जर्मिनेट करेगा और दोबारा से क्या बना देगा, स्पोरोफाइट बना देगा, ठीक है। ये हमारे पास इसका life cycle है Adiantum का, जिसमें हमारे पास इस तरह से स्पोर्स जो है वो हमारे पास बाहर आए और उनमें जो डिप्लॉयड थे उनमें मियोसिस हुई और हैप्लॉइड स्पोर्स बने, वो फिर सूटेबल प्लेस पे जाके जर्मिनेट हुए और हार्ट शेप्ड स्ट्रक्चर हमारे पास बन गया गैमीटोफाइट। और गैमीटोफाइट के ऊपर क्या मौजूद हैं, एंथ्रीडियम और आर्चिगोनियम, और वो उनमें क्या बनेंगे, मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं, और एंथीरोजॉइड्स बनेंगे और एग बनेगा, उनकी फर्टिलाइजेशन होगी, जाइगोट बन जाएगा, इससे एम्ब्रियो बनेगा और दोबारा से life cycle स्टार्ट हो जाएगा। तो ये हमारे पास क्या था Adiantum का, यहाँ पे हमारे पास life cycle कंप्लीट होता है। नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह हम एवोल्यूशन ऑफ सीड को डिस्कस करेंगे। अल्लाह हाफिज़।